बिसम अलेखन गभी असलाम लेकूम दोस्तों मैं आपको पाल्टुटुटुटुट और की टोटल एंसीरीज में खुशाम देता हूं यह हमारा SEO से रिलेटर दूसरा लेक्षर है जिसमें हम डिसकस करेंगे कि अपनी वेब साइड या पोस्ट लैप टाइटल को मैंटे डिस्क्रिप्शन को कैसे एंडल कर सकते हैं और किस तरह उसको वैल अप्टिमाइज कर सकते हैं सबसे पहले पार्टिडर.org पर आएंगे और यहां पर एक पोस्ट भी लिखिये हैं लेटर जिसमें डिटेल्स किया है टाइटन टैग को मैटर टैग को और कीवर्स को कैसे आपने कीवर्स को अपनी पोस्ट में या अपनी वैब सेट बनाते वेगे कैसे आपनी यूस करना है इस टॉपिक से रिलेटर जो जो भी इसमें आप कुछ जो जरूरी चीज़े हैं खास तोर पर टैटल टैग और मैटर टैग की जो लेंथ के बारे में बहुत से लोग ख्याल नहीं रखते हैं या उसको वैल आप्टिमाइज नहीं करते हैं जिसकी वज़े से उनकी एसियो ज तो इस पोस्ट में इस चीज़ को डिटेल से डिसकुस करेंगें किस अब तक आप अपने कीवर्ड्स को पोस्ट में वबसाइट को यूज कर सकते हैं प्लस आपको टैटल टैग और मैटर टैग की आप किस सब तक लेंथ लिग सकते हैं इसको में एक्जाम्पल से भी देखे और आप जरूर इसको रीडाउट करें इस वीडियो के साथ सब्सक्राइब और यहां से आप कुछ जो पॉइंट्स है मीन पॉइंट्स रूरी जरूर नोडाउन भी करें साथ में ताके आपको बाद में भी चीजे याद रहें और आपको help out होती रहा हर post लिखने से पहले भी सबसे पहले हम discuss करेंगे टाइटल टाइग को टाइटल टाइग क्या चीज होती है और कैसे शो होती है सर्चीजन में हम एक example इसकी check करते है हम नहीं पर एक phrase लिखी और इसको सर्च किया तो जो आपको blue color में लाइन नज़र आ रही है दरसल जो इस page का टाइटल है जो जिस page का आप URL नीचे देखें दरसल उस page का टाइटल है जो के blue color में शो होगा और इसकी आप limit के साथ तक कितने words या कितने characters आप एक title को दे सकते हैं जब भी आपने पोस्ट लिखनी है या अपनी वेब साइट का title सेलेक्ट करेंगे तो maximum आप six words या 55 characters इससे जादा कर जो आप title लिखेंगे वह search engine इसको skip कर देगा या उसको show नहीं करेगा तो बहुत ज़री है कि आपका जो title है six words के दर्मियान है या 55 characters के between हो इससे ज़्यादा कि जो title tag है वो search engine इसको skip कर दाता है जैसे हम यहाँ पर एक example देख सकते हैं इस page के जो title tag है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि search engine इसको skip कर दिया कि इसके words रहे हैं आपका देख सकते हैं जैसे आपका देख सकते हैं यहाँ पर हमारी website और URL शो हो रहे है और बिल्कुल well optimized है कोई इसमें को skip होती ही चीज नजर नहीं आ रहे इस चीज का आपने बहुत अधर श्याल रखना है कि आपका title tag जो है limits के अंदर हो तकि आपके search results में वो skip नहीं हो सेकंड चीज हमारे पास है meta tag या meta description बहुत ज़दे important चीज है SEO के अवाले से इसके में आपको एक example भी जाता हूँ search results में जो आप URL के नीचे एक चोटी सी summary देखते हैं दरसल यह आपका meta description होता है और इस चीज से ही search engine और user अंदासर लगते हैं कि यह आपकी जो post है किस चीज के बारे में है So, आपकी जो meta description है fully value optimized होनी चाहिए और to the point हो और unique हो कोई भी meta description आपने किसी पेज की कभी भी copy paste करके नहीं लिखनी Otherwise, आपकी ranking hurt होगी और आपकी traffic बहुत असा अंदास होगी यह चीज So, हमेशा आपने कोशिश करनी है कि आपकी well optimized हो और unique meta description और title tag नहीं दोनों चीज़ों को पभी भी आपने किसी पेज का copy paste Title tag और meta description से आपने बिल्कुर गुरेस करना है कोशिश करनी है कि आपकी meta description में लाजमी तोर पर जो आपकी keywords है जो के भी आपके जालके बात करेंगे वह भी इसमें जरूर add कुए हो और इससे बहुत अच्छा आपकी ranking पर एसल परता है जब भी कोई आपकी शक्स यहां पर कोई बीची सर्च करेंगा और अगर आपके वह page से related है तो अगर आपने बिल्कुली to the point मेरा description लिखिया और इसमें अपना keyword भी यूज किया है अच्छा तरीके से तो लिकीनी तोर पर वह आपकी post अच्छी ranking पर शो होगी जैसे यहां पर आप देख सकते हैं पार्टर को और और की जो post हमने लिखिया है इसमें हमने अपने keywords को भी बहुत अच्छे से यूज किया है जिसके वह से यह काफी उपर शो होगी है थर्ड चीज हम डिसक्स करेंगे और इसकी मैटर डिस्क्रिप्शन की एक चीज रहेगी जो कि इसकी length है length again जिस तरह title tag की बहुत ज़रूरी है लेक्ते वक्ता आपने इसकी length का खास ख्याल रखते है 6 words और 55 characters से यह length ही लाओ मैटर डिस्क्रिप्शन की भी length बहुत ज़र ज़रूरी है जैके 150 to 160 characters तक है इससे ज़्यादा की मैटर डिस्क्रिप्शन आपकी ranking को hard कर सकती है या वो skip हो सकती है जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ यह इस पोस्ट की मैटर डिस्क्रिप्शन की कुछ length ही जिसके साचिन ने इसको skip कर दिया है इस पोस्ट की और देख सकते हैं skip हो रही है तो इस चीज़ से बचने के लिए आपने आमेशा मैटर डिस्क्रिप्शन को limit के अंदर लिखना है थर्ड चीज़ इसी से related जो हमारे पास है हो है keywords keywords के बारे में एक बहुत ही negative सोच specially पाकिस्ता में पाई जाती है कि जब भी आपने को post या website बनाना लगनी है new post लिखनी है तो बहुत सदा keywords यूज़ करते हैं इससे शायद सोचते हैं कि यह post हमारी साचिन में बहुत दर उपर शो होगी यह search engine इसको बहुत दर इंपोर्टन्स देगा इस keywords सादर यूज़ करने की वएस से लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है त्यूंके Google बहुत दर स्ट्रिंग होगी है keyword spamming के हमाले से आपको 2-3-point हैर चीज़ रखनी है और जिस हद तक भी हो सके आपको rules और limits को cross नहीं करना so keywords का use है वह बहुत ही अत्यात से आपने करना है ताके आपको पोस्ट नैशरल लगे और user friendly लगे ना कि उसमे keywords की spamming होई भी और हर दूसी दीसी line के बाद आपको keyword add कर रहे हैं जबकि उसकी वह मुझाइश भी नहीं जहां पर आपको लगेगे keyword यहां पर बहतर दोर पर use हो सकता है वहां पर आप ज़रूर यूज़ करें खास दो पर अपनी matter description में अच्छे से और अपनी post के दर्मियान ली first paragraph में और last paragraph में to the point आप अपने keywords के यूज़ करें keyword density पर बात करते हैं keyword density का मतलब है किस आप तक अपने keywords को पोस्त में यूज़ कर सकते हैं जो गूगल की तरफ से refer है वो है आप 2% से 3% तक आपको keyword अपने post में यूज़ करना चाहिए इससे ज़्यादा keyword है वो spamming में आ जाएगा और आपकी ranking को हर्ट करेगा आपने लाजमी तरफ इस चीज़ का ख्याल रखना है title tag में meta description में to the point अपने keywords यूज़ करना है और अपनी post में 3% से ज़्यादा आपको यूज़ को यूज़ ना करें इसमें आपको डिटेल से बिटायेंगे जब हम post लिखेंगे उसमें भी हम इसको डिटेल से डिसकस करेंगे और मैं आपको बताबबा के SEO जो आपकी है यह कोई इतनी हाई-फाई चीज़ नहीं जिसको हम समझते हैं के पतनी यह क्या चीज़ और हम यह कर ली सकते हैं बहुत ही असान है आप बिलकुल इसको एजी ली कर सकते हैं अगर आप टूल्स और रेविलेशन के मताबिक अगर आपने अननैचरली कीवर्स यूज़ किये और कोई भी ऐसा काम किया जो कि कुबल जिसको लाइक नहीं करता तो फिर बहुत मुश्किल हो निगा आपका अग्जिस्ट करना है अगर आप टूदी पॉइंट चलते रहें तो कोई इस तरह का नसला नहीं होगा शुरू में यह ही है जोडूर सा स्लो प्रोसीजर ज़ूर होता है अगर एड़ दान रिसर्फ जो हो आपकी फेवर में निकलेगा सो गाइस इस लेक्चर को यही पे एंट करते हैं और आप अपने कॉमेंट्स और क्वेस्टन्स पूछ सकते हैं ताकि हम लेक्स जो पनी लेक्चर्स हैं उनको मसीद बेतर करेंगे आपके फेस्टन्स हो हमको भी आप कॉमेंट कर सकते हैं और हम कोशिश करने का जवाब दे नेक्स लेक्चर में इस कोर्स को टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे और मैं कोशिश करूँ मैं इस सारे कोर्स में आपको कोई बीचीज ऐसी ना हो जो हम आपके इसको A to Z स्कोर्स को मैं आपको आप सारे डिसक्स करूँ और आप भी कुछ न्यू चीज है जो भी हो आप आप सारे डिसक्स कर सकते हैं और कॉमेंट में आपके शो कर सकते हैं सो गैस थैंक्यू आप्स आपके आपके सहे हो